Good morning friends, jobs and career में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ NBRI के बारे में। तो NBRI से जो RECRUITMENT है वो एक्चुअली जूनियर यहाँ पे सेक्रेटरी असिस्टेंट के लिए पोस्ट है। तो कुल मिलाकर देखा जाए नाइनटीन थाउजेंड मतलब मान के चलिए ट्वेंटी थाउजेंड से सिक्सटी थ्री थाउजेंड तक आपको सैलरी मिलेगा इस पोस्ट के लिए। तो यहाँ पे आपको कौन सा क्वालिफिकेशन मांगा गया है और कैसे अप्लाई करेंगे, नोटिफिकेशन क्या रहेगा, पूरा डिटेल से यहाँ पे जानकारी मैं देने वाला हूँ। वीडियो को पूरा देखिए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको डेली बेसिस दो से तीन JOB के न्यूज़ चाहिए तो इस चैनल में जरूर बने रहिए। और साथ ही साथ आपको डेली बेसिस जीके जीआई का नॉलेज चाहिए और नया नया कुछ आ, जानने को चाहिए तो इस चैनल में जाकर आप ज्वाइन हो सकते हैं। यहाँ पे लिंक दिया गया है, इस लिंक में जाकर आप क्लिक कर सकते हैं। तो चलो देखते हैं आज के JOB के बारे में। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए जो NBRI है वो actually C S I R I R का जो मेन प्रोजेक्ट है उसी का सब प्रोजेक्ट है NBRI. तो नेशनल बोटानिकल यहाँ पे देखिए रिसर्च इंस्टीट्यूट से जो RECRUITMENT आया है वो एक्चुअली आपको ट्वेल्व पास करना होगा तभी अप्लाई कर पाएंगे। और यहाँ पे और भी कुछ क्वालिफिकेशन है, यहाँ पे देख लीजिए। और देखिए ऑल ओवर इंडिया से आप अप्लाई कर सकते हैं। और नेशनल बोटानिक रिसर्च इंस्टीट्यूशन यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन है। टोटल टेन वैकेंसीज दिया गया है, जिसमें आपको देखिए जूनियर यहाँ पे देखिए जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट के लिए आपको जनरल के लिए फाइव पोस्ट है, junior secretary assistant finance and accounts department में थ्री पोस्ट है, जूनियर यहाँ पे सेक्रेटरी और assistant store and purchase department में टू पोस्ट है। तो अलग अलग पोस्ट है जिसमें आप अप्लाई करना चाहते हैं उसका क्वालिफिकेशन पहले देख लीजिए, उसके बाद आप अप्लाई करिए, ठीक। तो फ्रेशर्स और एक्सपीरियंस दोनों अप्लाई कर सकते हैं। अंडर गवर्नमेंट में आपको JOB मिलेगा, परमानेंट JOB है। सिर्फ के सिर्फ 28 इयर्स तक आपको एज लिमिट हो, उससे ज़्यादा नहीं एज लिमिट होना चाहिए, तभी अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। मतलब मान के चलिए थर्टी सितंबर 2021 इस आ, मतलब इस कैलकुलेशन इस कैलकुलेशन के अंदर आपको 28 इयर्स आपको एज लिमिट होना चाहिए, तभी अप्लाई कर पाएंगे। और यहाँ पे देखिए जो एस सी एस टी है उसके लिए पाँच साल और ओ बी सी के लिए तीन साल यहाँ पे छूट दिया गया है। मतलब आप एस सी एस टी और ओ बी सी है तो उस आपके लिए एज रिलैक्सेशन यहाँ पे दे चुके हैं। और यहाँ पे सिलेक्शन जो प्रोसीजर रहेगा वो टोटली यहाँ पे आपको देखिए जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट के लिए और आपको कंप्यूटर टेस्ट देना पड़ेगा और आपको कुछ सिलेक्शन होने के लिए आप कुछ कुछ रिटन टेस्ट भी देना पड़ेगा। और यहाँ पे देखिए जो रिटन टेस्ट होगा वो टोटली यहाँ पे देखिए मेंटल एबिलिटी टेस्ट और यहाँ पे देखिए general awareness and general English knowledge. तो इस कुछ क्राइटेरिया है। तो इस फेज वन मतलब पेपर वन पेपर टू दोनों में आपको एग्जाम देना पड़ेगा। इसमें आप पास आउट हो जाते हैं तो उसके बाद आपको एक इंटरव्यू लिया जाएगा और टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा, तभी आप सिलेक्शन हो पाएंगे। और इसको चार्जेस है वन हंड्रेड रुपीज़ जनरल ओबीसी के लिए और एस सी एस टी के लिए कोई भी चार्जेस नहीं है। सिलेक्शन जो प्रोसीजर रहेगा उसके लिए आपको सैलरी जो पे करेंगे, मैं पहले आपको बता चुका हूँ, ट्वेंटी थाउजेंड से सिक्सटी थ्री थाउजेंड तक आपको सैलरी पैकेज मिलेगा। तो आप नोटिफिकेशन में देख लीजिए और भी आ, कुछ स्पेशल प्लस पॉइंट भी आपको मिल सकता है। यहाँ पे जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो जूनियर साइंटिफिक यहाँ पे सॉरी Junior Secretariat Assistant के लिए आपको पाँच जो पोस्ट दिया गया है वो उसके लिए आपको टेन प्लस टू मतलब ट्वेल्व पास होना होना चाहिए। साथ ही साथ आपको कंप्यूटर नॉलेज और साथ ही साथ कंप्यूटर इंग्लिश में थर्टी फाइव और हिंदी में थर्टी डब्ल्यू पी है मतलब वर्ड पर मिनट टाइपिंग का स्पीड भी आपको होना चाहिए, तभी अप्लाई कर पाएंगे। Junior scientific assistant finance department में आपको ten plus two level pass out होना है। साथ ही साथ आपको कंप्यूटर स्किल भी होना चाहिए और साथ ही साथ आपको टाइपिंग स्पीड थर्टी फाइव इंग्लिश में, थर्टी हिंदी में आपको टाइपिंग स्पीड हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट के लिए स्टोर एंड परचेज डिपार्टमेंट में सिर्फ के सिर्फ दो वैकेंसीज दिया गया है। इसे में इसको भी आपको ट्वेल्व स्टैंडर्ड पास आउट होना है। साथ ही साथ आपको कंप्यूटर टाइपिंग स्पीड और कंप्यूटर नॉलेज होना चाहिए। कंप्यूटर टाइपिंग स्पीड यहाँ पे भी आपको थर्टी फाइव इंग्लिश में और थर्टी हिंदी में आपको टाइपिंग स्पीड होना चाहिए। यहाँ पे स्टार्टिंग डेट जो है वो इलेवेंथ सितंबर से स्टार्ट हो चुका है एप्लीकेशन और लास्ट डेट रहेगा थर्टी मतलब सितंबर। तो इस डेट से पहले आपको अप्लाई करना होगा। एप्लीकेशन का पॉजिटिव यहाँ पे दिखाने से पहले मैं यही कहूँगा, आप मेरे टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो तो जरूर ज्वाइन हो जाइए। यहाँ पे आपको एडमिट, सिलेबस और भी बहुत कुछ देखने को मिलेगा और बहुत कुछ यहाँ पे लिंक मिलने वाला है, तो वहाँ पे जाकर जरूर ज्वाइन हो जाइए, ज्वाइन हो जाइए, ठीक है। तो यहाँ पे नोटिफिकेशन में क्लिक करना तो इस पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन का पूरा डिटेल्स जानकारी यहाँ पे आपको मिल जाएगा, कौन सा पोस्ट में अप्लाई करने वाला है और कौन सा पोस्ट में कितना वैकेंसीज है, उसका क्वालिफिकेशन और कुछ क्राइटेरिया यहाँ पे पूरा आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन में क्लिक करना तो इस पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको जिस पोस्ट में अप्लाई करना होगा उस पोस्ट में क्लिक करना होगा। तो सबसे पहले मैं एडवर्टाइजमेंट आपको दिखा देता हूँ। एडवर्टाइजमेंट नंबर जो है वो zero two two thousand twenty one, इस एडवर्टाइजमेंट नंबर से आपको वहाँ से एप्लीकेशन का फॉर्म ओपन करना होगा। तो यहाँ पे आप जाइए, यहाँ पे देखिए जीरो टू, यहाँ पे देखिए एडवर्टाइजमेंट नंबर दिया गया है। यहाँ पे देखिए zero two two thousand one मतलब इस पोस्ट में आपको अप्लाई करना है। यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन का फॉर्मेट, यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। जो जब एप्लीकेशन का फॉर्मेट क्लिक करेंगे तो आपके सामने ओपन हो जाएगा। साथ ही साथ आप सिलेबस भी देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए सिलेबस के ऊपर भी आप क्लिक कर सकते हैं, यहाँ पे आपको पास सिलेबस भी ओपन हो जाएगा। देखिए सिलेबस का पूरा डिटेल्स यहाँ पे दिया गया है, कौन सा एग्ज़ाम होगा और कितना मार्क्स रहेंगे, पूरा डिटेल्स यहाँ पे आपको जानकारी मिल जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पे अप्लाई बटन में क्लिक करना तो इस फॉर्म ओपन हो जाएगा। इस फॉर्म को आपको डाउनलोड करना होगा और पूरा फॉर्म को फिलअप करना होगा, बाई पोस्ट में आपको या इस फॉर्म को भेजना होगा। तो भेजने का जो एड्रेस है वो भी आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए जो एड्रेस दिया गया है यहाँ पे आ, पूरा एड्रेस यहाँ पे दिया गया है Rana Pratap M M A R G Lucknow two two six zero zero one U P. इस एड्रेस में आपको भेजना होगा और टोटली फॉर्म के साथ आपका पूरा डॉक्यूमेंट्स आपको एक साथ अटैच करके भेजना होगा। तो आशा करता हूँ पूरा डिटेल्स आपको जानकारी मिल चुका होगा। तो जल्द से जल्द अप्लाई कर दीजिए इस जॉब के लिए, आप अप्लाई करना चाहते हैं तो। तो मिलते हैं अगले नया जॉब लेके, तब तक के लिए इस वीडियो को सारे दोस्तों को साथ शेयर करिए, शायद वो भी इस जॉब के लिए अप्लाई करे। सिर्फ के सिर्फ ट्वेल्थ स्टैंडर्ड पास आउट होते हैं आप इस जॉब में आप अप्लाई कर सकते हैं। तो जाने से पहले यही कहूँगा, आप इस जी के जी आई चैनल को जरूर ज्वाइन हो जाइए, आप आपको बहुत सारे चीज़ सीखने को और देखने को मिलेगा। तो मिलते हैं अगले जॉब लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।